आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, प्रिपरेशन आप लोगों की बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फिलहाल आज की क्लास में हम लोग जो mirror of common errors book है उस बुक की जो सीरीज़ चल रही है उसके अंदर बेसिकली Adverb चैप्टर को हम लोग कवर करने वाले हैं। काफ़ी अच्छा चैप्टर है ये भी, और इससे जो क्वेश्चंस आते हैं बच्चे अक्सर इन क्वेश्चंस में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बेसिकली आज थर्टीन्थ अक्टूबर है, तो आठवीं ही हमारी क्लास है। इससे पहले सेवन्थ सेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब बचा है आपका कंजंक्शन और नाउन्स, तो ये भी आ जाएगा। सोलह अक्टूबर को आपको कंजंक्शन करवाऊंगा मैं, और उन्नीस को बाद हम लोग उन्नीस को बेसिकली नाउन्स पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर कुछ दिन का थोड़ा सा गैप लेके वॉइस और नरेशन भी हम पढ़ने वाले हैं, जो आप काफ़ी दिनों से बोलते जा रहे हैं मुझे कि सर पढ़ा दीजिए पढ़ा दीजिए, हर वीडियो के नीचे लिख देते हैं। तो बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है भाई, मुझे ये काफ़ी टाइम से पता है कि पढ़ाना है, वॉइस और नरेशन भी पढ़ा दूंगा, है ना। मुझे ऐसा मत फील कराइए कि मैं कोई गलती कर रहा हूँ बहुत बड़ी, पता नहीं मैंने कौन सा पाप कर दिया कि मैंने आपको कुछ नहीं बताया है। तो मतलब मुझे ऐसा गिल्टी फील मत कराइए बार बार लिख लिख के लिख लिख के। मैं समझ गया आपकी भावनाएं, एक बार आपने बोल दी मेरे दिल तक बात पहुँच गई है, तो मैं पढ़ा दूंगा उसको भी, ठीक है। वक्त आता है हर चीज़ का, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस रखे, ठहराव रखे। एक ही दिन में शाहरुख खान बनने की कोशिश मत करिए। वैसे शाहरुख खान तो कोई बनना नहीं चाहता, खैर क्या ही बोलूँ, बनना चाहता या नहीं बनना चाहता, ये इस पॉलिटिकल बात को अलग रखते हैं, मुद्दे की बात पे आते हैं, ठीक है। पढ़ाई से रिलेटेड बात करते हैं। कहने का मतलब है एक ही दिन में आप अंग्रेज नहीं बन सकते, तो थोड़ा सा सब्र रखें, ये कहना चाह रहा हूँ मैं। क्लियर? सब पढ़ेंगे, निश्चिंत रहिए आप। चलिए शुरुआत करते हैं। सेशंस बड़ा मतलब बहुत अच्छा सेशन है ये, इसके बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चन हैं, तो उम्मीद करता हूँ सॉल्व आपने कर लिए होंगे, नहीं किए हैं तो आओ निपटाते हैं साथ साथ। चलिए पहला, although he is my bosom friend, bosom मतलब प्यारा, I can not ask him for money without any vividly reason. Vivid मतलब क्लियर रीज़न की वजह से मैं उससे ऐसे कोई पैसे नहीं मांग सकता। भले ही मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, लेकिन कोई रीज़न ना हो, कोई लॉजिकल और कोई क्लियर रीज़न ना हो, उसके बिना मैं कैसे पैसे मांग लूँ, ये बात बोलने की कोशिश कर रहा है। लेकिन विविड टर्म होता है क्लियर, और क्लियर में जैसे एल वाई लगाते तो बनता है क्लियरली, ऐसे विविड में जब एल वाई लगाते बनता है विविडली, ये Adverb होता है। विविड एडजेक्टिव, विविडली Adverb. जैसे विविड पिक्चर, विविड पिक्चर मतलब क्लियर पिक्चर, लेकिन विविडली लिखा है। अब रीज़न तो नाउन होता है, नाउन को मॉडिफाई करने के लिए बेटा एडजेक्टिव चाहिए, तो विविडली रीज़न नहीं आएगा यहाँ पे, विविड रीज़न आएगा। समझ में आया पॉइंट? ठीक है, एडजेक्टिव चाहिए हमको। Prabha was exorbitantly paid for how skilful she received the visitors and entertained them. पहली बात एग्जॉर्बिडेंटली क्या यहाँ पे सही है? एग्जॉर्बिडेंटली एकदम सही है, क्योंकि वॉज पेड जो है उस वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है एग्जॉर्बिडेंटली, इसका मतलब होता है एक्सेसिवली, बहुत ज़्यादा, कि प्रभा को बहुत ज़्यादा पैसे दिए गए। कितने पैसे, कैसे पैसे दिए गए? बहुत ज़्यादा पैसे दिए गए। पेड how? Paid exorbitantly, ये तो सही है। For how skilful she received, कि कितना स्किलफुल तरीके से उसने रिसीव किया विजिटर्स को, कितना स्किलफुल तरीके से रिसीव किया विजिटर्स को। कैसे रिसीव किया? स्किलफुल तरीके से रिसीव किया। तो बेसिकली ये आपकी रिसीव्ड वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए you need adverb over here, और ये तो एडजेक्टिव है, इसमें एल वाई लगाएंगे, अब बनेगा ये adverb skillfully. How skillfully she received the visitors. समझ में आया? The captain came presently but I can not say where he has slipped out unnoticed. Presently और शॉर्टली का मतलब आप लोग जान लेंगे। प्रेजेंटली और शॉर्टली का मतलब होता है बिना किसी देरी के, विदाउट डिले, और इनका यूज़ हम हमेशा फ्यूचर के टेंसेज में करते हैं। जैसे मैंने कहा he will return presently, मतलब वो जल्दी आएगा, है ना, मेरे करण अर्जुन आएंगे, वही ये, ये आएगा, फ्यूचर के लिए यूज़ होता है ये, ठीक है। He will return shortly मतलब जल्दी, बिना किसी डिले के वो आएंगे। आप ध्यान से देखिए कि वहाँ पे फ्यूचर नहीं है, वहाँ पास्ट है। The captain came presently, तो पास्ट के लिए बेसिकली हम लोग टर्म यूज़ करते हैं जस्ट now. क्या टर्म यूज़ करते हैं? Just now. He came just now, वो अभी आया था। But I can not say where he has slipped out unnoticed, but मैं ये नहीं बोल सकता कि वो कहाँ चला गया, बिना हमने उसको देखा ही नहीं, नज़र पड़ी नहीं, पता नहीं कहाँ चला गया। तो just now, presently, shortly future के लिए। दे वर एक्सेप्शनल गुड गलत है। गुड बेटा क्या एडजेक्टिव है यहाँ पे, और आप वैसे भी जानते हैं गुड एडजेक्टिव होता है। तो कैसे गुड है? एक तो होता है वेरी गुड, एक है एक्सेप्शनली गुड। एडजेक्टिव को भी मॉडिफाई Adverb करता है, लेकिन एक्सेप्शनल अपने आप में एडजेक्टिव है, इसमें एल वाई लगाएंगे तब बनेगा एक्सेप्शनली, यस और नो। तो एक्सेप्शनली गुड है मतलब बहुत बढ़िया है, ठीक है, तो एक्सेप्शनली यहाँ पे आना चाहिए। They were exceptionally good orators. मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, देखो ओरेटर्स नाउन है, नाउन को मॉडिफाई करता है एडजेक्टिव, कैसे? ओरेटर, गुड ओरेटर। तो अब एडजेक्टिव को भी मॉडिफाई कौन करता है? Adverb करता है ना, एक्सेप्शनली गुड ओरेटर्स, ठीक है। आगे चले, और लिसन को मॉडिफाई अटेंटिवली कर रहा है, आप देख ही पा रहे हैं। He has been trying to lure her for months. Lure का मतलब लुभाने की कोशिश कर रहा है उसे कई महीने से, but owing to, owing to का मतलब होता है because of, के कारण से। But owing to his misfortune he has not still succeeded. Misfortune का मतलब यहाँ पे क्या है? बेसिकली अनफॉर्चुनेट रहा है वो, है ना, तो वो अभी कामयाब नहीं हुआ है। तो मैं आपको दो तीन टर्म सिखाता हूँ, वैसे तो स्टिल और येट बड़ा डिटेल में है, अलग से है, मतलब हम पढ़ेंगे उसे आगे चल के, लेकिन आप बेसिक नॉलेज ले लीजिए। स्टिल बेसिकली अफर्मेटिव सेंटेंस में यूज़ होता है, येट नेगेटिव में यूज़ होता है कि he is still on bed, अभी भी बेड पे है। He has not come yet, वो अभी तक नहीं आया है। तो आप नोट कर पा रहे हैं स्टिल अफर्मेटिव में, येट नेगेटिव में। तो आपने देखा he has not, not लिखा हुआ तो स्टिल नहीं, येट आता है, और येट बेसिकली एंड में लगाते हैं। He has not succeeded yet, वो अभी तक कामयाब नहीं हुआ है, उसे लुभाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। चले आगे, पक्की बात है, आ जाइए। The amount which the company has paid to the dependents of the dead worker was fairly unjustified. ये भी बड़ी प्यारी टर्म है, आपने सुना होगा फेयरली नाम का एक शब्द होता है, सुना है आपने?
I hope आपने सुना होगा। फेयरली नाम की एक टर्म होती है। फेयरली एक वेरी के इक्वल होता है एक तरीके से, ठीक है, और ये हमेशा गुड क्वालिटीज़ के साथ आता है, ध्यान रखना। मतलब वेरी जैसा सेंस देता है ये। फेयरली का मतलब बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, जैसे वेरी का मतलब अत्यधिक होता है ना, ऐसे फेयरली का मतलब ज़्यादा होता है। मैंने कहा फेयरली गुड, एक सेकेंड, मैंने कहा फेयरली गुड मतलब बहुत अच्छा, फेयरली ऑनेस्ट मतलब बहुत ज़्यादा ईमानदार, फेयरली स्ट्रॉन्ग मतलब बहुत ज़्यादा strong. Basically fairly good qualities के साथ आता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एक टर्म होता है क्वाइट और रैदर, इनका मतलब भी अत्यधिक होता है, लेकिन ये गुड और बैड दोनों क्वालिटीज़ के साथ आ सकते हैं। यस और नो? जैसे क्वाइट राइट, क्वाइट रॉन्ग, अच्छी क्वालिटीज़ भी है बुरी भी है। और रादर बोरिंग, रादर अम्यूजिंग, इन सब का मतलब है अत्यधिक। रादर बोरिंग का मतलब बहुत ज़्यादा बोरिंग, रादर अम्यूजिंग का मतलब बहुत ज़्यादा फनी, क्वाइट रॉन्ग मतलब बहुत ज़्यादा गलत, बहुत ज़्यादा सही। क्या मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है? अब आप देखिए कि वहाँ पे अनजस्टिफाइड है, एक नेगेटिव क्वालिटी और यूज़ हुआ है फेयरली का, कि भाई जो अमाउंट है which the company has paid, जो कंपनी ने पे की है डिपेंडेंट्स को, डेड वर्कर के, वो फेयरली अनजस्टिफाइड है। तो फेयरली अनजस्टिफाइड कैसे हो सकता है? फेयरली तो पॉजिटिव क्वालिटीज बताता है, तो रादर अनजस्टिफाइड बोल सकते हैं, वेरी अनजस्टिफाइड बोल सकते हैं, लेकिन फेयरली टर्म नहीं आएगा। क्या मेरा क्वाइट अनजस्टिफाइड बोल सकते हैं, लेकिन फेयरली पॉजिटिव क्वालिटीज के लिए आता है। He is almost quite, almost का मतलब होता है लगभग और क्वाइट का मतलब पूरी तरीके से। तो क्या ये दोनों शब्द आप साथ में लिख सकते हैं? आप खुद सोचिए। ऑलमोस्ट का मतलब लगभग, क्वाइट का मतलब पूरी तरीके से। तो आप उसको कॉम्पिटेंट बोल रहे हैं, किसी इंसान को कुशल बोल रहे हैं, लगभग भी बोल रहे हैं, पूरी तरीके से भी बोल रहे हैं। तो दोनों में से आप एक चीज़ हटाइए, दोनों वर्ड एक साथ नहीं आते। He is quite competent for the post of manager, so when given a chance he can lead the company to its goal. क्या मेरा पॉइंट समझ में आया? दोनों टर्म ऑलमोस्ट और क्वाइट एक साथ नहीं आते क्योंकि ऑपोजिट मीनिंग दे रहे हैं, अलग अलग मीनिंग दे रहे हैं। The important imported articles which you sell are enough costly. मैंने आपको एक टर्म कभी पढ़ाई है, मैं अलग से समझा देता हूँ। अरे अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स पे छोटी छोटी चीज़ें हो जाती हैं, है ना। ए ई एन आपने कभी पढ़ा है ये ए ई एन? चलो मैं समझाता हूँ। ये ए और ये ई और ये एन क्या है? ए से होता है एडजेक्टिव, क्या होता है भैया? एडजेक्टिव। एन से होता है नाउन और ई से होता है इनफ। क्या होता है? इनफ। एक्चुअल में इनफ का पार्ट्स ऑफ स्पीच आपका Adverb भी होता है, इनफ का पार्ट्स ऑफ स्पीच आपका एडजेक्टिव भी होता है। इनफ का बोला मैंने, उसके अगल बगल कुछ नहीं बोला भी मैंने, इनफ का पार्ट्स ऑफ स्पीच बोल रहा हूँ। लेकिन बच्चे इसको लेके बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं आपको बेसिक तरीके से समझा देता हूँ। आप पार्ट्स ऑफ स्पीच का चक्कर छोड़िए। अब आप ये समझिए कि जब कभी भी आप एडजेक्टिव को इनफ के साथ लिखेंगे तो इनफ हमेशा एडजेक्टिव के बाद आता है, और जब नाउन के साथ लिखेंगे तो नाउन से पहले आता है, इसलिए ए ई एन। क्लियर? जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको कहा गुड, अब बताओ इनफ कहाँ लगाऊंगा, आगे या पीछे? गुड तो एडजेक्टिव होता है, तो बेटा एडजेक्टिव के बाद गुड इनफ बोलते हैं, he is good enough. मैंने बोला आपको टाइम, टाइम तो नाउन होता है, तो नाउन से बेटा पहले आता है, पहले आता तो he has enough time, है ना, ऐसे good enough, kind enough, tall enough, adjective के बाद नाउन से पहले enough work, enough money, enough time. बोलो हाँ, समझ में आ रहा है नहीं यार? तो ऐसे ही एडजेक्टिव हो या Adverb हो तब भी इनफ से पहले ही होते हैं ये। यस और नो। अब आप देख लो, एक काम करते हैं, इंपोर्टेड आर्टिकल्स जो हैं जो आपने सेल किए हैं are enough costly, enough costly हो गया। अरे कॉस्टली तो Adverb होता है, और ए ई एन लगाऊं तो ए से Adverb, ए से एडजेक्टिव और इनफ से पहले होते हैं, जबकि यहाँ बाद में है, तो कॉस्टली इनफ होना चाहिए। बोलो हाँ, अरे होना चाहिए कि नहीं होना, कॉस्टली इनफ आएगा। सिमिलरली अगला देखो, the students requested the principal to be enough kind. क्या होता है भैया जी? इनफ के साथ काइंड आया हुआ, काइंड एडजेक्टिव होता है, तो ए ई एन एडजेक्टिव फिर इनफ आएगा ना, तो काइंड इनफ बोलेंगे यहाँ पे। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है ना आपको? बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है ये भी। चलो फटाफट से ये वाले क्वेश्चन करके दिखाओ। I met Neetu about two years ago, दो साल पहले मिला, and have remembered her ever for. अरे फोर तो पीरियड ऑफ टाइम के लिए आता है, ये लाल बिंदु कहाँ भाग जा रही है? खैर, कि मैंने कहा कि I met Neetu two years ago, दो साल पहले मिला, and have remembered ever have remembered her ever for. देखो फोर तो होता है पीरियड ऑफ टाइम के साथ, सिंस होता है पॉइंट ऑफ टाइम के साथ। अब देखिए पॉइंट ऑफ टाइम गिवन है, दो साल पहले मिला, यस और नो, एग्जैक्ट टाइम बता दिया, दो साल पहले मिला, तो उसके लिए एवर सिंस यूज करते हैं। बात समझ में आई कि भाई मैं नीतू से दो साल पहले मिला और मुझे तब से लेकर अब तक वो याद है, तब से लेकर अब तक वो एग्जैक्ट टाइम से, वो जुलाई से, वो जून से, वो दो साल पहले से, पाँच साल पहले से, दिवाली से, बचपन से, यस और नो, बचपन का प्यार जैसे है ना, भूल नहीं जाना। तो किसी पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, टू इयर्स अगो यहाँ पे, तो एवर सिंस आएगा, ध्यान रखना। His essays was unmatched so he was awarded the best prize. उसके जो एसे थे वो अनमैच्ड थे, ठीक है, उसे अवार्ड किया गया बेस्ट प्राइज, किस फॉर्म में? एक शील्ड की फॉर्म में, जो कि बनी हुई है सिल्वर से और एनिमल्ड है, सजी हुई है प्रीशियस स्टोन से, तो कोई दिक्कत नहीं है, नो एरर है इसके अंदर, कोई मिस्टेक नहीं है। The leaders of striking teachers, striking teachers basically strike कर रहे टीचर्स की बात हो रही है, तो उनके जो लीडर्स हैं उन्होंने बुलाया, called on the chief minister, chief minister को बुलाया है ना नेगोशिएशन के लिए, और रिटर्न हैप्पीली। कैसे रिटर्न किए? हैप्पीली रिटर्न किए। मेरे ख्याल से नो एरर है, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ जी, दोनों में नो एरर है। इंडिया प्लेड वेरी केयरफुल, गलत हो गया। कैसे खेले? केयरफुली खेले, वर्ब को मॉडिफाई करेगा, Adverb चाहिए, तो केयरफुल तो एडजेक्टिव होता है, उसमें एल वाई लगा दो, वो Adverb बन जाएगा। बोलो हाँ, नहीं बोलोगे? चलो आगे। Although he only earns six thousand rupees a month, हालांकि वो कितने कमाता है? छः हज़ार रुपये कमाता है एक महीने में, लेकिन he manages he manages to support his family. Although he only earns, देखो ओनली एक ऐसा टर्म होता है, बड़ा स्ट्रॉन्ग टर्म होता है, ये जिस भी शब्द के साथ आए उसी को मॉडिफाई करता है। कुछ एग्जाम्पल के थ्रू बात समझते हैं। मैंने कहा ओनली he went there, तो क्या मतलब है इसका? यहाँ पे ये ही के साथ आया हुआ है, तो केवल वो वहाँ गया, केवल वो लड़के की बात हो रही है यहाँ पे, और भी गए होंगे, और कोई नहीं गया होगा, कोई एक ही गया होगा, ही गया होगा, ही मान लो राहुल है, तो केवल वो वहाँ गया और कोई भी नहीं गया। फिर मैंने कहा ही ओनली वेंट there, तो ही ने तीन चार जगहों पे जाना होगा लेकिन वो एक ही जगह पे गया, he only went there. Yes और नो, हाँ कि ना, पक्की बात है, एक ही जगह पे गया, मतलब वो सिर्फ गया और कुछ नहीं किया आपने। मैं दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ, कंफ्यूज मत हो बिल्कुल भी, सिंपल और सिंपल तरीके से बताता हूँ। मैंने कहा ओनली बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड होता है, जिस भी वर्ड के साथ आता है उसी को मॉडिफाई करता है। मैंने कहा only he went there, only he went का मतलब है सिर्फ वो लड़का गया क्योंकि ही के साथ आया हुआ है। फिर मैंने कहा ही ओनली वेंट there, अब ये वर्ब के साथ आया हुआ है तो यहाँ पे इस चीज पे फोकस किया जा रहा है, ही ओनली वेंट there, वो बस वहां गया, वो बस वहां गया। अगला देखते हैं, he went only there, he went only there, वो बस वहीं गया और कहीं नहीं गया, वो बस वहीं गया। दोबारा रिपीट करूं फटाफट से, ओनली he went there, सिर्फ एक ही गया, एक बंदा कौन था, ही था। ही ओनली वेंट there, वो बस वहां गया, यहाँ गए को मॉडिफाई कर रहे हैं, वो बस वहां गया। He went only there, उसे और भी कहीं जाना होगा लेकिन वो बस वहां गया, वहां गया, ओन ओनली there को मॉडिफाई कर रहा है, वहां गया। तो ओनली बहुत पावरफुल वर्ड है, जिसके साथ आता है उसी को मॉडिफाई करता है। सेंटेंस आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा यहाँ पे ओनली छः हजार रुपये के साथ आना चाहिए। कैसे? कमाना यहाँ मुद्दे की बात नहीं है, यहाँ छः हजार रुपये मुद्दे की बात है, क्योंकि सेंटेंस पढ़ो, हालांकि वो कमाता है छः हजार रुपये एक महीने में, लेकिन वो मैनेज कर लेता है अपनी फैमिली को सपोर्ट करना। तो अब बताओ कमाना इंपॉर्टेंट है या छः हजार रुपये? अरे वो दर्शाना चाहता था कि कम पैसे कमाता है फिर भी मैनेज कर लेता, तो पैसे के पहले ओनली आना चाहिए था। कमाना या इंपॉर्टेंट नहीं है, कमाने को तो लाखों भी कमा सकता था, लेकिन या पैसे इंपॉर्टेंट है कि बस छः हजार रुपये कमाता है और फिर भी मैनेज कर लेता है अपनी फैमिली को। तो यहाँ पे ओनली जो है बेटा अर्न कमाने से पहले नहीं, उन रुपए को हमें जोर डाल के बताना है। पॉइंट समझ में आया? जैसे अगला भी वैसा ही है, ओनली बाय ओनली कहाँ आएगा, इधर आएगा, छः हज़ार रुपये से पहले, मतलब इसी पार्ट में गलती है, ए में गलती मानी जाएगी, जिस पार्ट से गलत शब्द उठाया है हमने उसी पार्ट में गलती मानी जाती है, ठीक है। Only by talking to the officers concerned they will make out the hidden implications of the agreement. Implications क्या होते हैं? कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, परिणाम। एग्रीमेंट आपको पता है, हिडन मतलब छुपे हुए। तो कहता है सिर्फ कंसर्न्ड ऑफिसर से बात करके वो छुपी हुई चीजों को निकाल सकते हैं। अब बात करना इंपॉर्टेंट है या कंसर्न्ड ऑफिसर, जो जरूरी ऑफिसर्स हैं उनसे बात करने से ही कुछ निकलेगा। तो बात तो मैं किसी से भी कर सकता हूँ, बात तो मैं मम्मी से भी कर सकता हूँ अपनी, है ना, बात तो आप अपनी गर्लफ्रेंड से भी कर सकते हैं, नहीं कर सकते?
हैं? कर सकते हैं? अरे मजाक कर रहा हूँ मैं, इतना सोचने मत लग जाओ सर, क्या ही बोल दिया आपने, तो क्या ही बैठे हैं ऐसे हैं, तो कंफ्यूज मत हो बेटा। आप बस मुझे ये बताओ, बात तो हम किसी से भी कर सकते हैं ना, मम्मी से कर सकते हो, पापा से कर सकते हो, दोस्त से कर सकते हो, टीचर से कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ से, ऑफिसर से बात करने से ही आपकी हिडन जो छुपी हुई इम्प्लीकेशंस हैं वो निकल के आएंगी। बात करना इंपॉर्टेंट नहीं है, किससे बात कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि और किसी से बात करने से छुपी हुई चीज़ें नहीं निकल के आएंगी। सिर्फ जो ऑफिसर्स कंसर्न्ड हैं, जो रिलेटेड ऑफिसर्स हैं हमारे, जिनसे बात करने से निकलेगा वो मेन इंपॉर्टेंट है। तो ओनली जो शब्द है कहाँ पे आएगा? By talking only to the officers concern, only यहाँ पे आएगा। समझ में आया? पक्की बात, हंड्रेड परसेंट। चलो आ जाओ। All of them will execute the, वैसे आप ये गर्लफ्रेंड के नाम पे थोड़ा ऑकवर्ड तो नहीं हो जाते ना? ये बस आपके लिए बेटा, है ना। ये राम श्याम हम करते रहते हैं तो बेटा बोर हो जाते हैं सभी बच्चे। जैसे कोई गर्लफ्रेंड की बात कर दो, कोई लड़की का एग्जाम्पल ले लो, तो कुछ लड़कों के ऐसे कान खड़े हो जाते हैं, क्योंकि ये लड़कों का इंग्लिश में इंटरेस्ट बनाना बड़ा मुश्किल है। ये लड़कियां तो इंग्लिश में इंटरेस्ट बना लेती है, मैंने ये चीज़ नोट की है, नाइन्टी परसेंट जो गर्ल्स हैं वो इंग्लिश में इंटरेस्ट जनरेट कर लेती हैं, है ना। लेकिन लड़कों का बड़ा मुश्किल से इंग्लिश में इंटरेस्ट जनरेट होता है। मैं जनरलाइज नहीं कर रहा ना, कुछ स्टीरियोटाइप क्रिएट कर रहा, लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है, ठीक है, कुछ कुछ परसेंट में ऐसा देखा गया है। इसलिए लड़कों का इंग्लिश में इंटरेस्ट बनाने के लिए ना, वो थोड़ी बहुत लड़कों वाली बातें करो ना, तो ओ हो हो ऐसे कान खड़े हो जाते हैं, सर ये काम की चीज़ आ गई, है ना। इससे पहले तो पता नहीं बोरिंग सी चीज़ चल रही थी, पता नहीं क्या ओनली ओनली, चलो जैसे ही सर ने बोला गर्लफ्रेंड, ये आई है काम की चीज़, तो अब मैं पढ़ूंगा इंग्लिश अच्छे से, तो इंटरेस्ट जनरेट हो जाता है। तो इसको अदरवाइज मत लीजिए, कहीं और रिलेट मत कीजिए, ठीक है भाई। चलो ऑल ऑफ देम, अब आप अब आप मैंने आपको स्कीम बता दी, चिल्ला चिल्ला के मैं आपको बता चुका हूँ स्कीम, अब आप अलर्ट नहीं होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, है ना। हम आपको कुछ और सुना देंगे, हम और किसी चीज़ से एंगेज कर लेंगे। ऐसे थोड़ी कल रात को थोड़ी पढ़ाना शुरू किया है, पिछले पाँच छः साल से पढ़ा रहे हैं, तो जानते हैं स्टूडेंट कब कैसे और क्यों एंगेज होंगे और क्यों नहीं होंगे, हाँ कि ना। खैर यहाँ तक आ रहे हैं तो एंगेज हो ही रखे होंगे, और अगर बाकी चीज़ों से एंगेज नहीं होंगे तो कंटेंट से तो एंगेज हो ही जाएंगे यार। क्यों? क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ तो वही है ना कि क्या पढ़ा रहा है टीचर, यस और नो। बाकी सारी बातें तो अलग से होती हैं, ये सब कॉम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री होती है, लेकिन मेन तो कंटेंट ही होता है ना, उसी से बच्चा एंगेज होता है, यस और नो, हाँ कि ना। आ जाइए, चलिए, तो मस्ती मजाक चलती रहेगी, माहौल थोड़ा नॉर्मल रहेगा। All of them will execute the plan so skillfully that their officer will feel surprised. क्या कहा? All of them will execute the plan, सब के सब एग्जीक्यूट करेंगे इस प्लान को इतना स्किलफुली कि उनके ऑफिसर सरप्राइज फील करेंगे। कुछ मिस्टेक है? कोई मिस्टेक नहीं है। वर्ब को मॉडिफाई यहाँ पे Adverb कर रहा है, और फील स्टेट वर्ब होती है, लिंकिंग वर्ब होती है, इसके बाद कभी भी Adverb नहीं आता। याद करो बताया था एडजेक्टिव आता है फील, टेस्ट, स्मेल के बाद, पिछली क्लास में बताया था। सरप्राइज यहाँ पे एडजेक्टिव है, मतलब नो एरर है। Let me check again.
बिल्कुल सही। अगले में भी नो एरर बता रहा है, देख लेते हैं। I came across her in Delhi last month. Came across का मतलब टू मीट समबडी सडनली, अचानक से किसी से मिलना। तो दिल्ली में लास्ट मंथ में उससे मिला and invited her to come to Patna. तो इन्वाइट किया उसे, टू ए प्लेस होता है और टू पटना यहाँ पे लिखा हुआ, इसके अंदर कोई भी मिस्टेक नहीं है, एकदम सही है। चलें आगे, पक्का आ जाओ। हार्डली he likes to, याद आ रहा है इन्वर्जन, हार्डली रेयरली स्कार्सली, या तो अपनी पोजीशन पे या शुरू में। शुरू में आते हैं तो इन्वर्जन लेके आते हैं, ये इन्वर्जन नहीं है। सिंपल प्रेजेंट टेंस का इन्वर्जन डज आएगा क्योंकि लाइक्स लिखा हुआ है, फिर ही आएगा और फिर लाइक आएगा, ये बनना चाहिए। Hardly does he like to hear my name after the rift which occurred between him and me. Rift का मतलब लड़ाई, कि अब नाम सुनना ही नहीं चाहता है जब से उसके और मेरे बीच में लड़ाई हुई है। This room is very beautiful but too much small to accommodate all of you. दो चीज़ें मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, एक टर्म होता है टू मच, एक टर्म होता है मच टू। एक टर्म होता है टू मच, एक टर्म होता है मच टू। तो जो टू मच टर्म होता है टू मच, इसके बाद यूज़ करते हैं नाउन, और जो मच टू एक टर्म होता है इसके बाद यूज़ करते हैं एडजेक्टिव। अब सर भूल जाते हैं तो बस ध्यान रखना कि मच के बाद आपको पता है कि नाउन आता है, मच अनकाउंटेबल नाउन लेके आता है, और टू के बाद हमेशा ही एडजेक्टिव होते हैं, है ना। Too good, too bad, too strong, too weak, ऐसा जनरली हम बोलते हैं ना। तो कॉमन सी बात है, याद आ जाएगा पूरा, मत इसको कंफ्यूज हो अपने आप, इसको कंफ्यूज मत हो उनको देख के। टू मच में है तो मच के बाद नाउन आता है याद रहेगा, टू के बाद एडजेक्टिव आता है याद रहेगा, यस और नो। तो टू मच स्ट्रेंथ देखो नाउन है, लेकिन टू मच स्ट्रॉन्ग देखो adjective, sorry much too strong adjective है। टू मच पेन क्या है, ये नाउन है, लेकिन मच टू पेनफुल ये क्या है, एडजेक्टिव है। तो बहुत बेसिक सी बात है, ध्यान रखिएगा। This room is very beautiful but too much small adjective है, एडजेक्टिव है तो टू पहले आना चाहिए, मच टू होगा, बोलो हाँ, अरे होगा much too. He was fortunately not present on the rostrum. Rostrum basically podium को बोलते हैं। वो आपने देखा है कि टीचर्स लोग जब हम स्पीच देते हैं बेसिकली स्कूल में, तो आगे आपके सामने रोस्ट्रम होता है, टेबल सी होती है जिसके ऊपर कुछ रखा होता है या माइक रखा होता है, उसके ऊपर हाथ रख के आप, या जब प्रधानमंत्री जब स्पीच देते हैं तो वो रोस्ट्रम के ऊपर खड़े होकर स्पीच देते हैं, यस और नो, तो रोस्ट्रम वो होता है। तो he was fortunately not present on the rostrum when bomb exploded. तो ये जो शब्द है ना फॉर्चुनेटली, आप आप मुझे खुद बता दो कि ये किसको मॉडिफाई कर रहा है, ये Adverb है, कौन सी वर्ब के लिए आया हुआ है। प्रेजेंट तो यहाँ पे आपका क्या है, प्रेजेंट uh, तो आपका यहाँ पे एडजेक्टिव है, he was not present, yes और नो। तो प्रेजेंट क्यों मॉडिफाई कर रहा है फॉर्चुनेटली यहाँ पे, कि वो भाग्यपूर्ण या दुर्भाग्यपूर्ण, दुर्भाग्यपूर्ण तो अनफॉर्चुनेटली होता है कि वो भाग्यपूर्ण प्रेजेंट नहीं था, है ना, भाग्य से कि वो वहाँ पे प्रेजेंट नहीं था जब बॉम्ब फटा। कहने का मतलब यहाँ पे ये जो फॉर्चुनेटली है ना, ये प्रेजेंट को नहीं बता रहा, ये पूरे सेंटेंस को बता रहा है, ये पूरे सेंटेंस को मॉडिफाई कर रहा है, पूरे सेंटेंस को भी कुछ एडवर्ब्स मॉडिफाई करते हैं।
कि भाई वो वहाँ पे रोस्ट्रम पे प्रेजेंट नहीं था जब बॉम्ब फटा हुआ, जब बॉम्ब फटा। तो जो फॉर्चुनेटली शब्द है कि भाई भाग्य से कि जब बॉम्ब फटा वो वहाँ नहीं था, ये पूरे के पूरे सेंटेंस को मॉडिफाई करना है। तो जब सेंटेंस को मॉडिफाई किया जाता है किसी Adverb के द्वारा तो वो Adverb शुरू में लिखा जाता है। जैसे fortunately I was not there, है ना, भाग्य से मैं वहाँ नहीं था। अनफॉर्चुनेटली I went there, दुर्भाग्य से कि मैं वहाँ चला गया और मुझसे गलती होगी। जब पूरे सेंटेंस को हम मॉडिफाई करते हैं बेटा फॉर्चुनेट फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली के द्वारा, तो वो हमेशा शुरू में आते हैं। ऐसी frankly speaking you are beautiful, तुम बहुत सुंदर हो, ये पूरे की पूरी बात को मॉडिफाई कर रहा है कि अगर दिल से कहूँ तो तुम बहुत सुंदर हो। क्या दिल से कहूँ कि तुम बहुत सुंदर हो, ये पूरी बात को मॉडिफाई कर रहे हैं। Unfortunately he was wounded in the head, दुर्भाग्य से उसको सर में चोट लगी, दुर्भाग्य से उसको सर में चोट लगी। पूरे ये सिर्फ वाउंड को नहीं, पूरे के पूरे को मॉडिफाई कर रहा है, शुरू में लेके आते हैं, ठीक है। चलो, my brother does not know to make friends, infinitive में मैंने आपको पढ़ाया था, नो लिखा हो, लर्न लिखा हो, डिस्कवर लिखा हो, उसके बाद टू प्लस फर्स्ट फॉर्म का स्ट्रक्चर आता है तो हाउ लेके आता है, है ना। I know to play guitar गलत है, I know how to play guitar. I teach to I teach to improve English गलत है, I teach how to improve English. क्या मेरा पॉइंट है ना, समझ में आ रहा है ना। The brother does not know how to make friends आना चाहिए, नो, लर्न, टीच, डिस्कवर के बाद how to plus V one आता है। I like the opportune moment where the workers provide their might to take on the company and come out victorious. मुझे वो अपॉर्चुन मोमेंट पसंद है जब वर्कर्स ने प्रोवाइड की अपनी सारी पावर जिसमें उन्होंने कंपनी को टेक ऑन कर लिया और वो विजेता होके बाहर निकले। मेरे ख्याल से कोई एरर नहीं है, है? ओहो हो, छोटी सी मिस्टेक है, स्किप होगी माइंड से, सीख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी, हो जाती है कभी कभी, कोई बात नहीं। I do not know the place where he usually sits और I do not know the time when he comes. कहने का मतलब देखो, जब आपको जगह की सेंस आता है तो हम वेयर यूज़ करते हैं, जब टाइम का सेंस आता है तो हम when use करते हैं। जैसे मुझे नहीं पता कि वो कहाँ बैठता है, कहाँ बैठता है, ये सुन लो, कहाँ का सेंस आ रहा है तो वेयर यूज़ किया। लेकिन मैंने कहा मुझे नहीं पता कि वो कब आता है, कब का सेंस आ रहा है, तो मैंने टाइम वाला यूज़ किया, तो when use कर रहा हूँ मैं। तो प्लेस के लिए वेयर यूज़ करते हैं, टाइम के लिए when use करते हैं। अब आप मुझे वहाँ चेक करके बताओ वेयर लिखा हुआ है, वेयर प्लेस के लिए आता है, when time के लिए आता है, तो यहाँ किसका सेंस आ रहा है? कहता है मुझे वो मोमेंट पसंद है जब वर्कर्स ने प्रोवाइड की अपनी माइट, माइट मतलब अपनी पावर दिखाई वहाँ पे, जिसमें उन्होंने कंपनी को टेक ऑन कर लिया और विजेता होके वो बाहर निकले, तो मुझे वो क्षण पसंद है। कोई जगह तो नहीं है ना, वो क्षण पसंद है। क्षण मतलब टाइम, वो मोमेंट पसंद है, वो वक्त पसंद है। यस और नो, टाइम की बात हो रही है तो क्या आना चाहिए यहाँ पे? व्हेन आना चाहिए कि मुझे वो मोमेंट पसंद है जब वर्कर्स ने ऐसा किया, टेक ऑन कर लिया। बोलो हाँ, समझ में आया सबको? चलो फटाफट से अगले टाइप के जो क्वेश्चंस हैं इनको जल्दी जल्दी से बनाएंगे।
चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, he was very tired of work so he said that he was sorry to accompany us. तो बेसिकली जो टायर्ड वर्ड आपको दिखाई दे रहा है, मतलब जनरली कहा जाता है कि जो ईडी वाले वर्ड होते हैं इनके साथ हम लोग मच यूज़ करते हैं, और जो आईएनजी वाले वर्ड्स होते हैं इनके साथ हम लोग वेरी यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मैंने कहा मच इंटरेस्टेड, लेकिन वहीं दूसरी तरफ मैंने कहा वेरी इंटरेस्टिंग, यस और no, much interested very interesting, मतलब इस तरीके के कुछ कॉन्सेप्ट्स आपको किताबों में मिलेंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हो। हम ईडी वाले शब्दों के साथ वेरी का यूज़ भी कर सकते हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे he was very tired, यहाँ पे ये एकदम सही है, इसके अंदर कोई भी मिस्टेक नहीं है, इस बात को समझ लीजिएगा, ठीक है। He was very tired of work so he said that he was sorry to accompany us. बहुत थका हुआ था तो उसने कहा कि मुझे माफ़ कीजिए कि मैं आपके साथ नहीं आ पा रहा हूँ। मेरे ख्याल से इस सेंटेंस के अंदर कोई भी एरर नहीं है किसी भी तरीके की, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, he is a linguist. Linguist कौन होता है? जो भाषाओं का अध्ययन करता है। He is a linguist and always tries to make his students pronounce a word correctly. मतलब वो भाषाओं का अध्ययन करता है और कोशिश करता है कि उसके जो स्टूडेंट्स हैं हमेशा एक एक वर्ड को करेक्टली प्रोनाउंस करें। अब यहाँ पे मिस्टेक क्या है कि एंड नहीं आएगा, सो आएगा। इसके पीछे रीज़न क्या है? इसके पीछे रीज़न ये है, सेंटेंस के थ्रू समझते हैं इस बात को। मैंने कहा he is intelligent so he understands it, कहने का मतलब कि वो इंटेलिजेंट है इसलिए वो समझता है। तो हम कोज बता रहे हैं कि वो क्यों समझता है, क्योंकि वो इंटेलिजेंट है। तो जब हम कोई कोज बताते हैं जो कि किसी चीज़ की वजह से हुआ होता है तो हम लोग सो का यूज़ करते हैं। जैसे he was late so he was fined. नहीं समझे मेरी बात? मैं अगर यहाँ एंड बोल दूंगा गलत हो जाएगा कि he was late और उसको फाइन हुआ। नहीं भाई, वो लेट था इसलिए उसको फाइन हुआ। तो ये कोज और इफेक्ट वाला है, ये कोज है, ये उसका इफेक्ट है। कारण क्या था कि वो लेट है और इफेक्ट क्या है कि उसे फाइन हुआ। कारण क्या है कि वो इंटेलिजेंट है, उसका इफेक्ट क्या है कि उसे समझ में आया। जब कोज इफेक्ट की बात होती है तो हम लोग सो का यूज़ कर सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे कोज इफेक्ट की बात हो रही है, वो लिंग्विस्ट है इसलिए वो ऑलवेज ट्राई करता है अपने स्टूडेंट्स को कि करेक्टली प्रोनाउंस करें, वो सीखें, यस और नो, इसलिए एंड नहीं आएगा, सो आएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बीइंग वेरी कंटेंटेड, कंटेंटेड का मतलब होता है सेटिस्फाइड। जैसे वेरी टायर्ड सही था, ऐसे वेरी कंटेंटेड भी सही है, इसमें कोई गलती नहीं है। Being very contented with this sincerity, satisfied है सिंसियरिटी से, मेंबर्स से, स्टाफ मेंबर्स की सिंसियरिटी सिंसियरिटी से वो सेटिस्फाइड है। सी एम ने कहा कि वो जो स्टेट को है ना, अब ज़रूरत है सिंसियर मैन लाइक देम, ऐसे आदमियों की ज़रूरत है। कोई एरर नहीं है इसके अंदर, एब्सोल्युटली राइट है। When the prince saw the princess, जब देखा, ही क्राइड आउट, चिल्लाया, that he had never seen such a beautiful lady before. कोई मिस्टेक नहीं है किसी भी तरीके की, नो एरर। एक बार चेक कर लेते हैं फिर भी, देखो कोई एरर हो तो ठीक है, वरना हम चेक करते चलते हैं। देखो नो एरर है।
अगला है when asked he took tea and said that it tasted sweetly. बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आपको सिखाता हूँ। इंग्लिश लैंग्वेज में मैंने आपको फंडामेंटल्स की क्लासेस क्लासेस में आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए थे। उन कॉन्सेप्ट्स में मैंने आपको लिंकिंग वर्ब पढ़ाया था, आपको याद आ रहा है? लिंकिंग वर्ब कैसी वर्ब्स होती थी जो कोई एक्शन नहीं बताती थी, बस स्टेट बताती थी, सब्जेक्ट को सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट से जोड़ने का काम करती थी। इन्हें कॉपुला वर्ब्स भी कहते हैं हम लोग। टेस्ट हो गया, फील हो गया, सीम है, अपीयर है, लुक है, स्मेल है, रिमेन है, ये सब के सब लिंकिंग वर्ब है। अब मैंने आपको कहा था कि लिंकिंग वर्ब जब भी इंग्लिश लैंग्वेज में होती है तो उसके बाद हमेशा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है, और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का काम या तो नाउन करता है, या तो प्रोनाउन करता है, या एडजेक्टिव करता है। तो इस बात से हमें क्या समझ में आ रहा है कि लिंकिंग वर्ब के बाद कभी भी Adverb नहीं होते हैं, क्योंकि लिंकिंग वर्ब के बाद बेटा हमेशा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होते हैं, और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट या तो नाउन बन सकता है, या प्रोनाउन बन सकता है, या एडजेक्टिव बन सकता है, Adverb कभी भी नहीं बनता है। इसलिए लिंकिंग वर्ब के बाद वैसे तो वर्ब को मॉडिफाई कौन करता है, Adverb करता है, लेकिन लिंकिंग वर्ब के बाद कभी Adverb नहीं आता। जैसे शुगर टेस्ट, अब स्वीटली बोलेंगे, कैसे टेस्ट करता है? स्वीटली टेस्ट करता है, मीठा टेस्ट करता है, मतलब मीठा स्वाद है। अब वर्ब को क्वालिफाई तो कर रहा है, आप ध्यान से देखो, लेकिन Adverb नहीं आएगा यहाँ पे, स्वीट ही आएगा, स्वीटली नहीं आएगा, क्योंकि ये लिंकिंग वर्ब है। रोज स्मेल स्वीटली गलत हो जाएगा, वर्ब है, वर्ब को मॉडिफाई यहाँ पे Adverb नहीं करेगा क्योंकि लिंकिंग वर्ब है। लिंकिंग वर्ब के बाद बेसिकली एडजेक्टिव ही आते हैं अगर मॉडिफिकेशन करनी भी है तो, ठीक है। जैसे यहाँ देखेंगे कि भाई उसने कहा it tasted sweetly, sense बना नहीं बना ना, इसलिए यहाँ पे आना चाहिए it tasted sweet. Clear है? चलो चलें, अरे बोलो, आ जाओ। The old man is blindly, क्या बात बनी? ब्लाइंडली तो Adverb है और बोला जा रहा है ओल्ड मैन को जो कि नाउन है, नाउन को मॉडिफाई एडजेक्टिव करता है, तो ब्लाइंड आना चाहिए, ठीक है। Such such obstacles will not stop him, ऐसी बाधाएं उसको नहीं रोकेंगी। नथिंग नेवर did, nothing और नेवर दोनों एक साथ नहीं आ सकते, दोनों नेगेटिव वर्ड हैं, तो आप नेवर को एवर कर दीजिए। नथिंग एवर did ऐसे होता है कि किसी चीज़ ने उसको आज तक नहीं रोका है। This is why वो प्रोग्रेस कर रहा है by leaps and bounds. Leaps and bound मतलब बहुत जल्दी से प्रोग्रेस कर रहा है। Not only drinking but also smoking, आप देखिए कि not only के साथ बट ऑल्सो है, और दूसरी बात सेम टाइप के शब्दों को भी रिलेट कर रखा है क्योंकि ये कोरिलेटिव कंजंक्शंस होते हैं ना। ड्रिंकिंग है और स्मोकिंग है, सेम सेम टाइप के शब्द हैं, मेरे ख्याल से इसके अंदर भी नो एरर है। If you ask me Shyama is quite all right, अब क्वाइट का मतलब भी पूरी तरीके से होता है और ऑल राइट ऑल राइट भी पूरी तरीके से होता है, ये दोनों शब्द साथ में नहीं आ सकते, इसलिए क्वाइट को हटा दीजिएगा, सुपरफ्लुअस हो जा रहा है। If you ask me Shyama is all right, समझ में आया? But I can not tell you much about Radha. My friend said that he was only too only too glad. मैं आपको दो टर्म सिखाना चाहता हूँ, बड़ी प्यारी प्यारी टर्म्स है। एक होता है ओनली टू और एक होता है नन टू। क्या आपने सुने ये ओनली टू और नन टू? आवाज़ क्लियर आ रही है ना? उम्मीद करता हूँ आ ही रही होगी भाई आवाज़ तो।
ओनली टू और नन टू, कुछ ये नए शब्द नहीं है, ये बस भेस बदल के आते हैं। ओनली टू का मतलब होता है वेरी और नन टू का मतलब होता है not very. तो अगर मैं बोलूँ कि ओनली टू हैप्पी, इसका मतलब वेरी हैप्पी। मैंने कहा none too happy, not very happy, basic सी बात है, कहीं पे भी आप यूज़ कर लीजिए, वेरी तो कहीं पे भी आ जाता है। तो उसने बोला मेरे फ्रेंड ने कहा कि he was very glad या ओनली टू ग्लैड, एक ही तो बात है, खुश है। किस चीज़ को लेके खुश है? कि जब उसको रिजल्ट पता लगा किसका, उसकी वाइफ का। यस और नो? मेरे ख्याल से नो एरर है इसके अंदर, नो एरर है बिल्कुल। चलें आगे, पक्की बात है। आज ही अगला क्वेश्चन आपके सामने, nobody should try to disturb me. Should के बाद आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो ठीक है, टू के बाद पहली फॉर्म है, ठीक है। विदाउट एनी अर्जेंसी, ठीक है। डॉक्टर ने कहा किसको, असिस्टेंट्स को, फिर से नो एरर है। Who will believe that she was not hardly hit. अब आप दो टर्म्स के बारे में जानिए, एक होता है हार्ड, एक होता है हार्डली, ठीक है। हार्डली का मतलब होता है ना के बराबर या शायद ही कोई। तो आप यहाँ कैसे कह सकते हैं कि who will believe, कौन विश्वास करेगा कि she was not hardly hit by her husband's death, कि वो ना के बराबर हिट हुई है, मतलब उसको ना के बराबर असर हुआ है अपनी हस्बैंड की डेथ का। कभी ऐसा हुआ है कि किसी की डेथ का आप, मतलब चलो हम अपना एग्जाम्पल तो नहीं लेते, एक्स वाई जी कोई भी पर्सन है तो उसके घर में अगर कोई चला गया है तो क्या उसको ना के बराबर बस थोड़ा सा झटका लगेगा? बहुत बड़ा झटका लगेगा, गंदे तरीके से, खतरनाक वाला, है ना। जैसे हार्ड वर्क में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है, एफर्ट के साथ झटका लगेगा, स्ट्रगल करना पड़ेगा, ऐसा झटका आएगा, तो वो हार्ड शब्द यूज़ होता है ना, हार्ड हिट बोलते हैं, ठीक है। ऐसे आपने सुना होगा हार्ड अर्न्ड मनी होता है, मेहनत से कमाया गया पैसा, ना कि हार्डली अर्न्ड मनी। या सुनो, ऐसे हार्ड हिट होता है ना कि हार्डली हिट, ध्यान रखना। Somebody reported to the contractor that his partner had only died a week before. देखो only शब्द अभी हम बात करके आए थे थोड़ी देर पहले, only जिसको मॉडिफाई करता है उसके साथ आता है। अब आप यहाँ देख लीजिए कि जोर किस चीज़ के ऊपर डालना है, कि somebody ने रिपोर्ट किया कॉन्ट्रैक्टर को, किसी ने रिपोर्ट किया कॉन्ट्रैक्टर को कि उसका जो पार्टनर है वो मरा है एक हफ्ता पहले, या फिर मरने पे फोकस करना है। अब यहाँ पे बोला है कि पार्टनर मरा है एक हफ्ता पहले। अब इंपॉर्टेंट क्या है, मरना इंपॉर्टेंट है या फिर एक हफ्ता पहले इंपॉर्टेंट है? किसी किसी के माइंड में आ रहा होगा मरना इंपॉर्टेंट है, कि भाई somebody reported to the contractor that his partner had only died a week before। नहीं, मेरी बात समझे, only died का क्या मतलब होता है? बस मरा है, कोई सेंस बना क्या? नहीं, बस एक हफ्ता पहले ही मरा है, ये मेन बात है। बस मरा है, कोई सेंस बना यहाँ पे? बस मरा है, बस मरा क्या होता है? पूरी तरीके से मरा होता है इंसान। तो ओनली डाइड कोई सेंस नहीं दे रहा है यहाँ पे, इररेलेवेंट है बिल्कुल, कि बस मरा ही मरा है, ऐसे नहीं बोल सकते, अजीब सी बात हो रही है ये तो। तो had died only a week before, बस एक हफ्ता पहले ही मरा है, ये मेन यहाँ पे मुद्दा है। तो ओनली यहाँ से हटा के यहाँ ले आओ, सी पार्ट में मिस्टेक है।
He asked me to completely forget her. मैं आपको एक बढ़िया सी चीज़ सिखाना चाहता हूँ। इंग्लिश लैंग्वेज में जो जब कभी भी आपको इन्फिनेटिव देखने को मिले ना, तो इन्फिनेटिव को हम कभी भी स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। स्प्लिट का मतलब इसको तोड़ नहीं सकते हैं। जैसे to plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म गलत होता है, not to plus verb की फर्स्ट फॉर्म होता है, not plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। ऐसे ही to plus never plus verb की फर्स्ट फॉर्म नहीं होता, never to plus first form होता है। टू not go नहीं होता, not to go होता है। टू not talk नहीं होता, not to talk होता है। नेवर टू गो होता है, ना कि टू नेवर गो। ऐसे ही टू कंप्लीटली फॉरगेट गलत हो गया क्योंकि टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के बीच में Adverb आ गया, जबकि इन्फिनेटिव को हम स्प्लिट नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते। तोड़ नहीं सकते तो कंप्लीटली को उठा के यहाँ लगा दो कि she ask me to forget her completely, to forget पूरा इन्फिनेटिव बन गया। When carefully examined, ध्यान रखिएगा जो Adverb ऑफ मैनर होते हैं बेसिकली मेन वर्ब के बाद ही आते हैं। तो कैसे एग्जामिन किया? केयरफुली एग्जामिन किया। कैसे चल रही है? स्लोली चल रही है। She is walking slowly, yes और no. She sings beautifully. Basically adverb of manner verb के बाद आते हैं। मैनर मतलब तरीका बताने वाले शब्द, मैंने बताया हुआ आपको कॉन्सेप्ट वाली क्लास के अंदर। तो when examined carefully it will give us a clue to the mystery of the case. I hope my point got clear. फटाफट से बनाओ इनको। She looked at him lovely. एक बात बताओ, लवली नहीं मैं लवली हो गई या ना तेरा पढ़ के, ना तेरा पढ़ के, या ना तेरा सुन के, ना मतलब नाम की बात हो रही है, गाना है एक ये। तो she looked at it lovely, उसने उसे लवली की तरह देखा। लवली तो बेटा एडजेक्टिव होता है, है ना, लवली गर्ल है ना, लवली पिक्चर हम जनरली ऐसा बोलते हैं। लेकिन वर्ब को मॉडिफाई करना है तो लविंगली आना चाहिए यहाँ पे, बड़े प्यार से देखा है ना, झुकी नज़र के साथ। But he did not respond to her. He never like to treat his brother friendly. Friendly नहीं होना चाहिए, इन अ फ्रेंडली मैनर होगा यहाँ पे, ऐसा होना चाहिए। वही है ना, यहाँ पे Adverb की रिक्वायरमेंट है, Adverb की, कि भाई he never like to treat his brother. कैसे नहीं वो ट्रीट करता, मतलब कैसे पसंद नहीं है ट्रीट करना, फ्रेंडली मैनर में ट्रीट करना पसंद नहीं है। वर्ब को मॉडिफाई करना है, अगर वर्ब को मॉडिफाई करना है तो बेटा Adverb चाहिए था, फ्रेंडली तो एडजेक्टिव होता है, है ना। जैसे कि फ्रेंडली रिलेशनशिप है ना, और friendly behaviour, friendly relationship, friendly behaviour, friendly तो एडजेक्टिव होता है। जबकि वो कह रहा है कि उसे पसंद नहीं है ट्रीट करना उसके ब्रदर्स को, कैसे, फ्रेंडली तरीके से बोलना था। अब फ्रेंडली का कोई Adverb तो होता नहीं है, तो जिस शब्द का Adverb नहीं बन सकता उसमें एल वाई नहीं लगा सकते क्योंकि पहले से ही एल वाई लगा हुआ है। तो आप एक काम कर सकते हैं, उसे ऐसे लिख सकते हैं इन अ फ्रेंडली मैनर। समझ में आया? तरीका बता दिया ना, देखो Adverb ऑफ मैनर बन गया ना यहाँ पे। चलो, they are very senior to me. Very senior आपको पता है कंपैरेटिव डिग्री में होता है ऑटोमेटिकली, और कंपैरेटिव डिग्री के साथ मच यूज करते हैं। They are much senior to me.
हार्डली एवर करके टर्म होती है, हार्डली नेवर नहीं होती है। हमने ऐसा देखा था, इस सेंटेंस में कोई मिस्टेक नहीं है। I hardly ever see him because in my opinion he is not a man to be admired. ना के बराबर मिलता हूँ उसे, क्योंकि इंसान है नहीं वो एडमायर करने वाला। Before the game she felt, feel आ गई, स्टेट वर्ब आ गई, लिंकिंग वर्ब आ गई। लिंकिंग वर्ब के बाद बेटा Adverb नहीं आते, एडजेक्टिव ही लिखते हैं क्योंकि उसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होते हैं। She felt sure of winning आना चाहिए। चलें आगे, मिस्टेक एक बार चेक कर लेते हैं, सब सही है ना? हाँ जी। I know that eventually he will succumb. Succumb का मतलब होता है गिव अप करना। Succumb to me and confess that he has committed a crime, no error है कि मैं जानता हूँ इवेंचुअली, इवेंचुअली मतलब अंत में कि वो गिव अप कर ही देगा और कन्फेस कर लेगा कि भाई उसने क्राइम को कमिट किया है। Where else did you go besides the office. Besides का मतलब ही होता है समवेयर एल्स, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त होता है तो आप अतिरिक्त शब्द दोबारा क्यों लिख रहे हो, एल्स सुपरफ्लुअस है यहाँ पे। Where did you go besides the office, besides का मतलब ही ऑफिस के अलावा कहीं और, तो आप एल्स क्यों लिख रहे हो फिर, सेम सेम बात हो रही है ना। He said that examination was bad, okay, and added that he could not answer questions enough. Sense नहीं बन रहा है। मैंने आपको ए ई एन पढ़ाया इसी क्लास के अंदर। अगर इनफ शब्द लिखना है तो नाउन बाद में एडजेक्टिव पहले या Adverb पहले, लेकिन यहाँ क्वेश्चन है, क्वेश्चन होता है नाउन, तो आपको पता है ई एन होना चाहिए, ई में पहले इनफ फिर नाउन आना चाहिए। तो he could not answer enough questions, yes और no. Every member of the family is addicted to drinking, so Tom is. याद करो सो हो गया, नाइदर हो गया, नोर हो गया। जब सेम बात को रिपीट करना है तो इन्वर्जन बनाते हैं, सो is Tom आना चाहिए, ऐसे होना चाहिए कि प्रत्येक जो सदस्य है परिवार का वो एडिक्टेड है ड्रिंकिंग से और टॉम भी है। सेम बात को रिपीट करते हैं ना। I have watched this movie, so have I. I go to college daily, so do I, so so is Tom, ऐसे बनना चाहिए, है ना। चलो, the eastwards wind, eastwards मतलब ईस्ट की डायरेक्शन की बात हो रही है। ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसे भी सीख लीजिए। ईस्टवर्ड टर्म होता है और ईस्टवर्ड्स होता है, दोनों सेम मीनिंग देते हैं ईस्ट की दिशा में, बस ये एडजेक्टिव होता है, ये Adverb होता है। जैसे कैसे विंड, ईस्टवर्ड विंड, तो ये नाउन है, नाउन को मॉडिफाई कर रहा है बेटा एडजेक्टिव। लेकिन वो गया, कहाँ गया, ईस्ट में गया, देखो ये Adverb है, तो ईस्टवर्ड आपका एडजेक्टिव है, ईस्टवर्ड्स आपका Adverb है। अब बता दो आपको क्या चाहिए, विंड को मॉडिफाई करना है, मतलब एडजेक्टिव चाहिए, मतलब एस नहीं आएगा। The eastward wind help the boat going from the western bank to the eastern bank of the river. मदद करती हैं ये जो हवाएं वहां से आ रही है। Not only, याद करो, हार्डली से, रेयरली से, स्कार्सली से, नो सूनर से, और आपका सेल्डम से, नेवर से, not only से, इन सब से इन्वर्जन बनता है अगर ये शुरू में आते हैं तो। और शुरू में है, शुरू में है तो इन्वर्जन बनाओ ना, तो इन्वर्जन सेकंड फॉर्म लिखी हुई है, सेकंड फॉर्म है तो डिड आएगा, वी आएगा, डिड है तो फर्स्ट फॉर्म आएगी L O S E, lose. तो not only did we lose what we had on our disposal but we also lost our patience. On our disposal का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो आपके पास है जिसे आप कभी भी किसी भी वक्त कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। ना कि सिर्फ हमने खोया जो हमारे पास था, बल्कि हमने अपना संयम भी खो दिया। अंडर नो सर्कमस्टांसेस जब शुरू में आता है ना बेटा, वो भी इन्वर्जन लेके आता है, तो we can नहीं आना चाहिए, can we आना चाहिए। बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, इसे मिसलेनियस में लिख लेना। Under no circumstances can we help you in this legal work, नहीं कर सकते हम आपकी मदद। ऐसे ही अंडर अ ट्री, ये अंडर शब्द जब शुरू में आता है बेसिकली इन्वर्जन लेके आता है, तो under a tree was sitting the saint whom we had seen somewhere else, no error है क्योंकि इन्वर्जन ऑलरेडी है। I do not like such nasty things, मुझे ये गंदी चीज़ें पसंद नहीं है। नोर he does नहीं, नोर डज he, याद आया कुछ? याद आया? I do not go there, nor do I. I have not watched this movie, nor have I, तो नोर डज he होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि मेरा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पे ओवर होता है। उम्मीद करता हूँ सेशन आपको अच्छा लगा होगा। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को और देनी है, वैसे तो मैं बता ही चुका हूँ आपको, हज़ार बार बता चुका हूँ, बीच बीच में इसलिए बताता रहता हूँ क्योंकि बच्चे जनरली पूछते रहते हैं कि सर अनअकैडमी पे कब बैचेज आ रहे हैं, कब आ रहे हैं। तो सिर्फ ये उन्हीं बच्चों के लिए इन्फॉर्मेशन है जो बच्चे आना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं अनअकैडमी प्लस पे। आप ये मत सोचा करो कि सर बार बार कोर्स के बारे में बताते रहते हैं कि भाई पेड कोर्स में ये आ रहा है, वो आ रहा है। ये देखो मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ पर, मैं जॉब कर रहा हूँ वहाँ पर, ठीक है। तो वहाँ पे भी बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ पे भी कुछ ऐसे बच्चे हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं और डेडिकेटेड तरीके से पढ़ना चाहते हैं, तो मैं वहाँ पे टीच कर रहा हूँ। और जो बच्चे नहीं पढ़ सकते हैं वहाँ पे आके, उनको मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ। तो ये हमारी मोरालिटी है, है ना, ये हमारे एथिक्स हैं, ये हमारी नैतिकता है कि हम यूट्यूब पे भी पढ़ा रहे हैं। लेकिन आप भी जानते हैं कि यूट्यूब पे उतना ज़्यादा जो वैसे कंसिस्टेंसी होती है वो नहीं आ पाती है। येस और नो, कि भाई डेली बेसिस पे क्लास हो रही है, डेडिकेटेड तरीके से हो रही है। क्यों? क्योंकि जहाँ जॉब करते हैं ऑफकोर्स वहीं पे अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे, काम कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ काम नहीं करेंगे तो घर की रोटी कैसे चलेगी, कमाएंगे खाएंगे कैसे। इसलिए दोनों जगहों को मेंटेन कर रहे हैं। हालांकि यूट्यूब से हमें कुछ मिलता नहीं है, यूट्यूब से हम कुछ अर्न नहीं करते हैं। यूट्यूब की एड एड से बच्चे सोचते हैं कि पता नहीं एड से कितना पैसा टीचर्स लोग कमा लेते हैं, कोई ना के बराबर पैसा आता है, ठीक है। तो हम लोग बेसिकली वहाँ जॉब करते हैं, इसलिए वहाँ के भी कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं, बतानी पड़ती हैं चीज़ें। तो कुछ बच्चे बिल्कुल भी इरिटेट ना होया करें कि सर बार बार कोर्स के बारे में बता देते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो मैं आपके लिए बता रहा हूँ, अदरवाइज जहाँ सेशन खत्म हुआ आप लोग जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है।
जो बच्चा इंटरेस्टेड है, पढ़ना चाहता है, अभी तक रुका हुआ है तो ऑफ कोर्स इंटरेस्टेड ही होगा, है ना। तो आप अनअकैडमी डॉट कॉम पे जाइएगा, वहाँ पर आपको सर्च कीजिएगा, सर्च में ऑप्शन में जाके बैंक एग्जाम गोल सेलेक्ट करके tarun grover, ठीक है। आप tarun grover क्लिक करेंगे, ये क्लिक करेंगे, साइड में सी ऑल का ऑप्शन आएगा, सी ऑल का। जब आप सी ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपको ये दिखाई देंगे ऐसे ऑप्शंस, ऑल कोर्सेज में दिखाई देगा आपको ऑनगोइंग कोर्स। ऑनगोइंग कोर्स देखो ये अभी शुरू हुआ है, ये आज, ये कल तेरह अक्टूबर है, सॉरी आज ही तेरह अक्टूबर है ना, अभी तेरह जो भी डेट है यार, छोड़ो डेट छोड़ो, ये अभी ग्यारह अक्टूबर से बैच शुरू हुआ है, ठीक है। ग्यारह अक्टूबर से इसके अंदर बेसिक से सारे जो टॉपिक्स हैं उनको बैंक एग्जाम ओरिएंटेशन के साथ हम लोग बढ़िया से टैकल करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट को बारीकी से जानेंगे, चाहे एरर्स हो, चाहे फ्रेज रिप्लेसमेंट हो, आर सी हो, क्लोज टेस्ट हो, पैराजम्बल हो, वोकैब हो, रीडिंग हो, मॉक टेस्ट हो, कुछ भी हो। उसके अलावा ये जो कॉन्सेप्चुअल बैच है, इंप्लीमेंटेशन के अलग बैचेस चल रहे हैं लेवल के हिसाब से, मैंने आपको बताया था। देखिए आप ये लेवल के हिसाब से बैचेस चल रहे हैं, phrase replacement level one clerk pre, level two P O pre, level three clerk mains, level four P O mains. तो ऐसे बैचेस चलते रहते हैं, उसमें नए नए क्वेश्चंस है ना अपडेट करते रहते हैं, ताकि आपको जिस जिन्होंने अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब कर रखा उसको नया कंटेंट मिल जाए, और जो नया बच्चा ज्वाइन होना चाहता है उसको तो और ज़्यादा बढ़िया से प्रीमियम कंटेंट मिल जाए, ठीक है। तो आप सब्सक्राइब करना चाहें तो कर सकते हैं। अपकमिंग कोर्स में लेवल अप का थ्री पॉइंट ओ का पार्ट टू भी आ रहा है, जिसमें R C cloze test parajumble हम लोग करेंगे, और ऑनगोइंग तो भी ग्यारह से ही शुरू हुआ है। तो ज़बरदस्त तरीके से बैंक एग्जाम की हम लोग तैयारी कर रहे हैं। मैं सिर्फ बैंक एग्जामिनेशन में पढ़ाता हूँ, तो आप लोग इंटरेस्टेड हैं, अनअकैडमी की एप्लीकेशन आपके पास होगी, नहीं है तो डाउनलोड करके आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक रेफरल कोड होता है टी ट्रिपल फाइव, ये हर टीचर का होता है टी ट्रिपल फाइव, तो आप इसको लगाएंगे तो आप वहाँ पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, टी ट्रिपल फाइव। आ जाइए क्लास के अंदर अगर आप आना चाहते हैं तो, खुली बाहों से आपका स्वागत है। और अदरवाइज़ यूट्यूब पे तो चल ही रही हैं क्लासेस, उसको भी पढ़ते रहिए बढ़िया से, है ना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन के अंदर। अब कुछ ही सेशंस बचे हुए हैं, बस इसके एक दो ही बचे हुए हैं, बाकी फिर नई सीरीज़ शुरू करते हैं कुछ यूट्यूब के ऊपर। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, thank you so much.